राधे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे kitchentiptips शेयर करने वाली हूँ, जिस टिप्स का उपयोग करने पर आप किचन के हर मुश्किल काम को आसानी से करके तैयार कर सकते हैं। टिप्स नंबर वन, सब्जियों को काटने के लिए लकड़ी के चॉपिंग बोर्ड का ही उपयोग करना चाहिए। मार्बल स्लैब पर सब्जियों को काटने से चाकू की धार कम हो जाती है, तो आप सब्जियों को काटते समय इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। टिप्स नंबर टू, पकौड़े बनाने के लिए बैटर तैयार करते समय उसमें एक से दो चम्मच चावल का आटा मिला दें। इससे पकौड़े क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो अब देख लेते हैं टिप्स नंबर थ्री, शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनाने के लिए शिमला मिर्च को काटने के बाद उसके अंदर की बीज निकाल दें। इससे शिमला मिर्च की सब्ज़ी अच्छा बनेगा। तो अब देख लेते हैं टिप्स नंबर फोर, प्याज और आलू को एक साथ स्टोर नहीं करना चाहिए। इससे आलू जल्दी ख़राब होने लगता है, आलू जल्दी सड़ने लगता है। टिप्स नंबर फाइव, मीठा दलिया बनाएं तो उसमें इलायची डाल देने पर दलिया का टेस्ट बढ़ जाता है। टिप्स नंबर सिक्स, काबुली चने को अधिक दिनों तक स्टोर करने के लिए काबुली चने को एयर टाइट डब्बे में रखकर उसमें सूखी लाल मिर्च डाल दें। ऐसा करने पर काबुली चने में कीड़े नहीं लगता है। टिप्स नंबर सेवन, गले में खराश से आराम पाने के लिए गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डालकर मिला लें और पिए। टिप्स नंबर एट, यदि ड्राई फ्रूट्स को काटने में अधिक समय लग जाता है तो ऐसे में ड्राई फ्रूट्स को आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। इससे ड्राई फ्रूट्स कम समय में आसानी से कट जाएगा। टिप्स नंबर नाइन, अदरक का छिलका उतारने के लिए चाकू की जगह चम्मच का उपयोग करें। चम्मच से अदरक का छिलका आसानी से उतर जाता है। टिप्स नंबर टेन, मैदा को अधिक दिनों तक स्टोर करने के लिए मैदा को एयर टाइट डब्बे में रख दें।
और उसमें तेज़ पत्ता डाल दे। इससे मैदा अधिक समय तक सुरक्षित रहेगा। टिप्स नंबर एलेवन, आलू को उबाल ले और फिर सब्ज़ी बनाएँ। इससे आलू की सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आता है। टिप्स नंबर ट्वेल्व, खाना बनाने के बाद उसे ढककर रखना चाहिए। खाना को ढककर रखने से खाना खराब नहीं होगा। टिप्स नंबर थर्टीन, यदि पराठे को बटर में सेकेंगे तो पराठा टेस्टी बनता है। टिप्स नंबर फोर्टीन, तंदूरी रोटी को नरम बनाने के लिए आटा गूंथते समय उसमें दही मिला दे और गुनगुने पानी से आटा गूंथ ले। ऐसा करने पर तंदूरी रोटी नरम बनेगा और टेस्टी भी लगेगा। टिप्स नंबर फिफ्टीन, आमलेट को फ्लफी और मुलायम बनाने के लिए आमलेट बनाते समय उसमें एक से दो चम्मच दूध मिला दे। आमलेट फ्लफी होने के साथ ही टेस्टी भी लगता है। टिप्स नंबर सिक्सटीन, चावल बनाते समय पानी में आधा चम्मच तेल और कुछ बूंद नींबू का रस मिला देने से चावल खिला खिला बनता है और चावल अधिक सफ़ेद लगता है। तो ये भी अच्छा टिप्स है। तो दोस्तों, यह सारे टिप्स का उपयोग करने से आप किचन के काम को अच्छे से कर सकते हैं। आपके काम करने का तरीका बेहतर हो जाएगा। यह सारी टिप्स आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। वीडियो अच्छी लगी है, टिप्स अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको सभी वीडियो समय पर मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए थैंक यू. जय माता दी।